ये बहुत स्पेशल टाइम है। X-Men 97 खत्म हो चुका है, The Boys Season 5 के लिए रिन्यू हो चुका है और House of the dragon का ट्रेलर भी सामने आ चुका है। ऐसा टाइम Pop-Culture में बहुत रेयर होता है। X-Men 97 जिसके लिए मैं आपको ऑलमोस्ट हर वीडियो के अंत में बोलता जा रहा हूँ कि वो ज़बरदस्त चल रहा था, वो खत्म हो चुका है और वो जिस पॉइंट पर खत्म हुआ है उसकी बात ही कुछ और है। एगेथा का असली टाइटल रिवील हो चुका है और ये मार्केटिंग तो कमाल की निकली। डेयरडेविल बॉर्न अगेन और आयरन हार्ट के रिलीज डेट सामने आ चुके हैं। The Boys का सीजन 4 हमारे सामने आने वाला है, उसका ट्रेलर भी अभी हाल फिलहाल ही आया है, पर आपके लिए ज्यादा खुशी की बात यह है कि इसको सीजन 5 के लिए रिन्यू कर दिया गया है। सोचो सीजन 4 के आने से पहले ही। प्लस Gen V के सीजन 2 की भी Filming शुरू हो चुकी है। House of the dragon के सीजन 2 का ट्रेलर हमारे सामने आ चुका है, जहां आपने मेरे one of the favourite dragon Vermithor को स्पॉट किया। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं हाल फिलहाल Pop-Culture को सुपर ऑसम बनाने वाले प्रोजेक्ट्स के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं X-Men 97 की। इस वीडियो को बनाने का मेरा मेन मोटिव X-Men 97 discuss करना ही था। X-Men 97 शुरू हुआ एक नॉर्मल Marvel एनिमेशन प्रोजेक्ट की तरह, जिसे कई फैंस ने ये सोचकर इग्नोर कर दिया कि उन्होंने पिछले 5 सीजन नहीं देखे तो ये कैसे समझ में आएगा। पर यह सीरीज बेशक उस X-Men एनिमेटेड सीरीज का सीक्वल हो, पर इसको समझने के लिए आपको वो देखने की जरूरत नहीं है। ये सीरीज बहुत सिंपल चल रही थी, पर अचानक एपिसोड 5 में कुछ ऐसा हुआ जिसकी किसी को भनक तक नहीं थी और उस पॉइंट पर जिन फैंस का ध्यान नहीं भी था इस सीरीज पर, उनका ध्यान इस पर चला गया और इसके बाद तो माहौल ऊपर जाता ही चला गया। और सीरीज जितनी ऑसम रही अपने एयर के दौरान, उससे कई गुना ज्यादा ऑसम ये जाते जाते बन गई। अपोकलिप्स पुराने इजिप्ट में, जिसको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है एन सबा नूर के नाम से। अपोकलिप्स प्रेजेंट X-Men 97 में गैम्बिट का कार्ड पकड़े हुए और X-Men टाइम में डिवाइडेड। एन सबा नूर जिस टाइम में इजिप्शियन सोल्जर से लड़ रहा है, वहां क्लियर इंडिकेशन है एक कैंग वेरिएंट के सबके सामने आने के। कैंग जब टाइम में पीछे फंस जाता है तो वो रामाटट नाम अपनाता है और रूल करता है इजिप्ट को, जहां एमर्ज होता है पहला म्यूटेंट एन सबा नूर। मजे की बात यह है कि इस दौरान कॉमिक्स में फैंटास्टिक फोर भी यहाँ आते हैं और निपटते हैं कैंग के वेरिएंट से। प्लस आप एमसीयू में रामाटट से मिल चुके हो। ये कैंग वेरिएंट हमें दिखा था एंटमैन the wasp Quantumania के पोस्ट क्रेडिट सीन में, जहां हम काउंसिल ऑफ कैंग से मिलते हैं। मैं भी बीच में इस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहता था कि एमसीयू को अपने हर प्रोजेक्ट को X-Men 97 के लेवल पर रखना चाहिए। यहाँ मेन स्टोरी और कैरेक्टर पर भी फोकस था और हमें यह भी दिखाया जा रहा था कि इन सारे इवेंट्स के दौरान बाकी Superhero कहाँ हैं। कैमियोज का जो ज़बरदस्त यूज़ हुआ है यहाँ, उसकी बात ही कुछ और है। बेसिकली यहाँ एक कैरेक्टर है मॉर्फ, जो कि किसी की भी बॉडी में ट्रांसफॉर्म हो सकता है और उनकी फिजिकल एबिलिटीज यूज कर सकता है। वो यहाँ हल्क बना और लास्ट एपिसोड में मिस्टर फैंटास्टिक बना। बाकी कैमियोज की बात करें तो हमें यहाँ स्पाइडरमैन दिखा नाइंटीज़ की स्पाइडरमैन the animated series वाला। Iron Man और Captain America भी थे यहाँ प्रेसिडेंट के साथ, जो कि पॉसिबिलिटी दे रहे हैं हमें फ्यूचर में Avengers वर्सेस X-Men की।
ये एनिमेटेड सीरीज सही में औसम है और अगर आपने पुरानी X-Men एनिमेटेड सीरीज नहीं भी देखी तो भी आपको इसको देखने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली, मैंने भी नहीं देखी। अब आते हैं Marvel टेलीविजन पर। Marvel के अब अलग अलग सेक्शन है। Marvel Studios मूवी प्रोड्यूस करेंगे, Marvel animation animated series produce करेंगे जैसे X-Men 97 और what if, Marvel spotlight 18 plus TV content लेकर आएंगे जैसे एको, और आने वाली डेयरडेविल बॉर्न अगेन भी इसी के अंडर पहले आने वाली थी, और डिज्नी प्लस सीरीज आएंगी Marvel टेलीविजन के अंदर। तो Marvel टेलीविजन की तरफ से Agatha all along, Daredevil born again और आयरन हार्ट के बारे में डिज्नी ने अपफ्रंट इवेंट में अनाउंसमेंट करी, जहां एगाथा को लेकर कई समय से सामने आने वाले कई सारे टाइटल्स का खेल अब समझ आया। ये सीरीज पहले अनाउंस हुई एगाथा हाउस ऑफ हार्कनेस के नाम से, फिर इसका नाम बताया गया एगाथा कवन ऑफ केओस, फिर बताया गया एगाथा डार्क होल्ड डायरीज, फिर हाल फिलहाल Marvel ने नया नाम पोस्ट करके डिलीट कर दिया जो कि था Agatha the lying witch with great wardrobe. अब कुछ लोगों को यहाँ मौका मिला इस सीरीज का मजाक बनाने का, जहां उन्होंने कहा कि इस सीरीज के लिए कोई एक्साइटेड नहीं है और खुद Marvel भी कंफ्यूज लग रहा है इसे लेकर। लेकिन इस सारे टाइटल चेंज Marvel की मार्केटिंग का पार्ट निकले, जहां असली टाइटल रिवील में सारे टाइटल्स दिखाते हुए कहा गया कि असली टाइटल है एगाथा ऑल अलोंग, वो गाना जो हमें एगाथा के इंट्रोडक्शन में सुनाया गया था वांडा विजन सीरीज में, और इस सारे टाइटल्स एगाथा मैसअप कर रही है। ये बहुत स्मार्ट तरीका था अपने हेटर्स को ट्रोल करने का, और फाइनल रिवील और भी स्मार्ट तरीके से किया गया। साथ ही साथ एक रिलीज डेट भी सामने आई है। एगाथा ऑल अलोंग के पहले दो एपिसोड आएंगे डिज्नी प्लस पर इस साल 18 सितंबर को, जिसका मतलब इसका फिनाले मोस्ट प्रोबेबली हैलोवीन के आसपास होगा। डेयरडेविल बॉर्न अगेन का ट्रेलर दिखाया गया इस इवेंट में। एक अच्छे खासे क्रिएटिव रिबूट के बाद डेयरडेविल अब अगले साल हमारे सामने आएगा मार्च 2025 में। इसके साथ आयरन हार्ट का नया लोगो भी सामने आया। ये सीरीज पहले इस साल आने वाली थी, पर अब ये अगले साल आएगी फैंस के सामने। Marvel अपना नया रूल अभी से ही फॉलो करता हुआ दिख रहा है, जहां इस साल हमें एको और एगाथा ऑल अलोंग ही दिखेंगे Marvel टेलीविजन की तरफ से, और अगले साल भी Marvel टेलीविजन की तरफ से दो ही प्रोजेक्ट हमारे सामने आएंगे। और Movies के मामले में Marvel Studios हर साल तीन मूवी से ज्यादा नहीं लाएगा, जो कि बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि इस साल सिर्फ एक ही मूवी आ रही है, पर वो तीन के बराबर है, तो कोई बात नहीं। प्लस हमने अभी बात करी Marvel एनिमेशन की, तो X-Men 97 में इतने सारे कैमियोज दिखाना कहीं ना कहीं इस पॉसिबिलिटी की तरफ एम कर रहा है कि हमें स्पाइडरमैन 98 और फैंटास्टिक फोर Avengers का रिवाइवल भी दिख सकता है। और सबसे बढ़िया बात होगी अगर ये एक ही यूनिवर्स में हो रहे हो तो। और जो कॉमिक एक्यूरेसी का लेवल हमें X-Men 97 में दिखा, उस हिसाब से वो दिन दूर नहीं जब Civil War, World War Hulk, Ragnarok जैसी स्टोरी लाइन हमें कॉमिक एक्यूरेटली दिखेंगी। थोड़ा ध्यान लाते हैं फैंटास्टिक फोर की तरफ, तो the Fantastic Four full speed में अपनी कास्ट लिस्ट में नया नाम जोड़ते जा रहे हैं। अभी हाल फिलहाल ही गैलेक्टस के लिए रैल्फ इनेसन को कास्ट किया गया, जिनके साथ साथ पॉल वाल्टर हॉजर और जॉन मेलकोविच को भी कास्ट किया गया। अब इस लिस्ट में एक नया नाम जुड़ रहा है, Orange is the New Black की स्टार नताशा लियोनी इसमें जुड़ चुकी हैं। ये छोटी मोटी एक्ट्रेस नहीं है। कुछ फैंस कह रहे हैं कि वो बेन ग्रिम की गर्लफ्रेंड एलिसिया मास्टर्स का रोल प्ले कर सकती हैं और ऐसा होने के चांसेस ज्यादा हैं, पर मुझे लगता है कि नताशा की कैलिबर की एक्ट्रेस को कुछ बड़ा करने के लिए लाया जा सकता है। प्लस गैलेक्टस फ्रैंकलिन रिचर्ड के लिए अर्थ पर आ रहा है। इस थ्योरी के बारे में आपका क्या कहना है? अब आते हैं House of the dragon के सीजन 2 पर। House of the dragon के नए सीजन का ट्रेलर फैंस के सामने आ चुका है। पिछले सीजन ने धूम मचाई थी खतरनाक पॉलिटिक्स, रियल हिला देने वाले डिसीजन और जबरदस्त पॉलिटिक्स से।
ये trailer Lord of the Rings Rings of Power के ट्रेलर के आने के कुछ घंटों बाद ही आया और ये हैरानी की बात है क्योंकि इस सीरीज के फैंस जानते हैं कि इसका दूर दूर तक कोई मुकाबला नहीं है। ट्रेलर साफ साफ दिखा रहा है डांस ऑफ द ड्रैगन्स का असली स्केल। हमें मून डांसर, सनफायर और वर्मीथॉर दिख रहे हैं ट्रेलर में। ब्लड एंड चीज की खतरनाक हरकत के हिंट सामने आ रहे हैं। पता नहीं प्रोडक्शन इस इवेंट को कैसे स्क्रीन पर दिखाएंगे। और आखिरकार हमें विंटरफेल दिखे गया, जिसके साथ साथ हम प्रिंस जेकरिस वेलेरियन को देख सकते हैं इस पूरी कहानी के सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर क्रीगन स्टार्क के साथ। ये सीजन बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, जहां कई ब्लैक टीम के फैंस ग्रीन टीम को ज्वाइन करेंगे ब्लड एंड चीज की हरकत के बाद। जून जबरदस्त हो रहा है हाउस ऑफ ड्रैगन के सीजन टू के प्रीमियर के साथ। जून में एक और सीरीज धूम मचाने वाली है। The boys का सीजन फोर प्रीमियर होगा तेरह जून को, जहां हमें तीन एपिसोड दिखेंगे, फिर बाकी एपिसोड सामने आएंगे हर हफ्ते, जहां सीजन फिनाले सामने आएगा अट्ठारह जुलाई को। Gen V के सीजन टू का प्रोडक्शन भी चालू हो चुका है। अपने अपफ्रंट प्रेजेंटेशन में अमेजॉन प्राइम वीडियो ने The Boys के सीजन फाइव को रिन्यू करने की बात सबके सामने रखी। इसके शो रनर एरिक क्रिपकी जाने जाते हैं जबरदस्त सुपर नेचुरल जैसी सीरीज के लिए, जो कि पंद्रह सीजन चला था। तो मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर एरिक The Boys को भी इतना लंबा खींच पाए तो, वो भी क्वालिटी और स्टोरी को मेंटेन करते हुए। तो दोस्तों ये थी वीडियो हाल फिलहाल Pop-Culture में हो रही औसम चीजों की। ये टाइम मुझे याद दिला रहा है दो हज़ार बाईस की, जहां सर्दियों में House of Dragon और रिंग्स ऑफ पावर एक साथ आ रहे थे वीकली, जिसके बीच she Hulk भी आ गया। अभी ये टाइम इस साल भी चल रहा था, जहां शोगन, X-Men 97 और इनविंसिबल एक साथ आ रहे थे वीकली, और ये टाइम अभी फिर आ रहा है मई जून में। दो हज़ार चौबीस की शुरुआत थोड़ी हल्की मानी जा सकती है, पर समर बहुत प्रॉमिसिंग दिख रहा है। पर फिर भी हमसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको इसको नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर जरूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप Avengers को X-Men से भिड़ते हुए देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी Avengers versus X-Men series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.